हेलो दोस्तों, welcome to our channel the Indian Stark. Guys, आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Fire Boltt Cobra smart watch versus Fire Boltt Tank smart watch के बारे में। इन दोनों स्मार्ट वॉच की फुल कंपैरिजन करेंगे और देखेंगे कि इनमें आपको क्या डिफरेंस जो है देखने को मिल जाएगा और आपके लिए कौन से स्मार्ट वॉच सबसे ज़्यादा बेस्ट हो जाती है। क्योंकि डिज़ाइन देखा जाए तो डिज़ाइन अराउंड आपको सिमिलर जो है देखने को मिल जाएगी और फीचर भी अराउंड आपको सिमिलर देखने को मिल जाएगा, बहुत ही कम डिफरेंस जो है आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन प्राइस देखा जाए तो प्राइस में आपको थोड़ा सा डिफरेंस जो है देखने को मिल जाएगा। तो आपके लिए कौन से स्मार्ट वॉच सबसे ज़्यादा बेस्ट हो जाती है, इन सब चीज़ों को इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो अच्छी लगेगी और समझ में आएगी तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही अपडेट, कंपैरिजन और अनबॉक्सिंग की वीडियो लेके आते रहता हूँ। तो आइए जल्दी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करें इन दोनों स्मार्ट वॉच की बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन के बारे में, तो बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन अराउंड आपको सेम जो है देखने को मिल जाएगी, दोनों अराउंड आपको सिमिलर देखने को मिल जाएगी, बहुत ही माइनर सा डिफरेंस जो है देखने को मिल जाएगा। बॉडी क्वालिटी को देखा जाए तो दोनों में आपको हार्ड प्लास्टिक यानी कि पॉलीकार्बोनेट की बॉडी जो है देखने को मिल जाएगी और रेक्टेंगुलर डायल शेप में देखने को मिल जाएगा। और स्टेप भी आपको अराउंड सेम देखने को मिल जाएगा, सिलिकॉन का है लेकिन थोड़ा सा अलग जो है देखने को मिल जाएगा। और इन दोनों में आपको दो बटन जो है देखने को मिल जाएंगे और दूसरी साइड में आपको स्पीकर ग्रिल जो है देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल देखा जाए तो डिजाइन सिमिलर है लेकिन थोड़ा सा अलग इनकी डिजाइन आपको देखने को मिल जाएगी। तो डिजाइन के बेसिस पे आप परचेस कर सकते हो कि आपको कौन सी डिजाइन अच्छी लगती है, क्योंकि थोड़ा सा यहाँ पे बोल्ड डिजाइन निकल कर आ जाता है। और यहाँ पे ये मिलिट्री लुक है तो आर्मी लवर और जो मिलिट्री लुक चाहते हैं वो इन दोनों स्मार्ट वॉच में से किसी को प्रेफर कर सकते हो। कलर वगैरह भी आपको आर्मी से रिलेटेड ही देखने को मिलने वाले हैं।
अब फ्रेंड्स
बात करें इन दोनों स्मार्ट वॉच के स्पेसिफिकेशन के बारे में तो Fire Boltt Cobra smartwatch में आपको 1.78 इंच की AMOLED display मिलने वाली है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट दिया गया, 368x448 का पिक्सल रेजोल्यूशन का सपोर्ट मिल जाएगा, 60 हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट का सपोर्ट जो है मिलने वाला है और 550 का नीट पिक ब्राइटनेस का सपोर्ट दिया गया और मल्टीपल वॉच फेसेस का सपोर्ट मिलेगा। और इसमें आपको मल्टीपल UI का भी सपोर्ट जो है दिया गया, तो जेस्चर वगैरह भी चेंज करके रख सकते हो। जबकि Fire Boltt Tank smartwatch में क्या है कि 1.85 इंच की HD display देखने को मिल जाएगी, जिसका पिक्सल 240x285 का दिया गया और इसमें भी आपको 500 नीट्स का पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट मिल जाएगा। और रिफ्रेश रेट को देखा जाए तो कंपनी ने मेंशन नहीं किया, तो अराउंड आपको 40 हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट का सपोर्ट इसमें भी देखने को मिल जाएगा और 100 plus cloud based watch faces का सपोर्ट इसमें भी देखने को मिल जाएगा। तो डिस्प्ले साइज देखा जाए तो साइज अराउंड सेम देखने को मिलेगी, लेकिन क्वालिटी आपको अलग अलग देखने को मिल जाएगी। तो बेस्ट देखा जाए तो कहीं ना कहीं Fire Boltt Cobra smartwatch की डिस्प्ले साइज और क्वालिटी बेस्ट निकल कर आ जाती है AMOLED के साथ। फ्रेंड्स, बात करें इन दोनों स्मार्ट वॉच के मेन हाईलाइटिंग फीचर के बारे में यानी कि ब्लूटूथ कॉलिंग के बारे में, तो इन दोनों स्मार्ट वॉच में आपको ब्लूटूथ कॉलिंग जैसा फीचर मिल रहा है, यानी inbuilt mic, speaker, dial pad, contact save, call history का सपोर्ट आपको दोनों स्मार्ट वॉच में देखने को मिल जाएगा। और उसी के साथ साथ हेल्थ ट्रैकर्स को देखा जाए तो दोनों में आपको सेम मिलने वाले, दोनों में आपको real time heart rate monitoring, sleep, stress और उसी के साथ साथ SpO2 का सपोर्ट आपको दोनों स्मार्ट वॉच में देखने को मिल जाएगा। और स्पोर्ट्स मोड में भी आपको कोई डिफरेंस नहीं मिलेगा, दोनों स्मार्ट वॉच में आपको 123 यानी कि 123 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएंगे। और वाटर रेजिस्टेंस को चेक कर लिया जाए तो IP68 यानी हल्का फुल्का पानी वगैरह लग जाता है, बौछार वगैरह, तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। और दोनों की बॉडी जो है आपको क्रैक रेजिस्टेंस मिलने वाली, तो काफ़ी हार्ड बॉडी जो है आपको दोनों स्मार्ट वॉच में देखने को मिल जाएगी। और दोनों में आपको इनबिल्ट गेम जैसा फीचर मिलेगा, इनबिल्ट वॉइस असिस्टेंट जैसा फीचर अभी आपको दोनों में देखने को मिल जाएगा और Calculator जैसा फीचर भी आपको दोनों स्मार्ट वॉच में देखने को मिल जाएगा।
स्मार्ट फीचर और स्मार्ट नोटिफिकेशन अलर्ट का भी सपोर्ट आपको दोनों में देखने को मिल जाएगा। Social Media से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन आएगा अपनी स्मार्ट वॉच पे ही देख सकोगे। Camera, music, torch, alarm, DND, weather forecast जैसा फीचर भी आपको दोनों में देखने को मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये कुछ स्पेसिफिकेशन मिल जाएगा इन दोनों स्मार्ट वॉच में। प्राइस पॉइंट को देखा जाए तो टैंक स्मार्ट वॉच लॉन्च हुई थी 1999 रुपये यानी कि 2000 रुपये में, लेकिन कुछ टाइम बढ़ के ये 2999 रुपये हो चुकी है। जबकि cobra smartwatch लॉन्च हुई थी 3400 में, लेकिन अभी भी बढ़ के ये 4000 रुपये, और जब भी आप परचेस करोगे तो ये 3000 रुपये के प्लस ही जाने वाली। अब देखा जाए कि कौन सी परचेस करना चाहिए तो फीचर अराउंड सब कुछ सेम मिलने वाला है, बहुत ही माइनर सा इनकी डिजाइन में डिफरेंस मिलेगा और डिस्प्ले क्वालिटी में आपको डिफरेंस मिलने वाला है। तो अगर आप पैसा लगा सकते हो तो यहाँ AMOLED display ले सकते हो कोबरा के साथ में, और इसकी डिजाइन भी अलग थोड़ी सी देखने को मिल जाएगी। लेकिन बाकी अदर स्पेसिफिकेशन देखा जाए तो एकदम डिट्टो कॉपी जो है देखने को मिल जाएगा। तो मैं तो बोलूँगा कि अगर आप AMOLED नहीं ले सकते हो, अगर 1999 रुपये में टैंक मिलती है तो काफ़ी ज़्यादा वर्थ है, लेकिन 3000 रुपये में टैंक मिलती है तब आप इसको मत लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे उस प्राइस पे ये वर्थ नहीं है। लेकिन अगर कोबरा देखा जाए, अगर ये 4000 रुपये मिलती है तब आप इसको परचेज मत करिएगा, लेकिन अगर 3499 रुपये या 3000 रुपये में कोबरा मिलती है तो इसको ले लीजिएगा, क्योंकि दोनों में आपको यही डिफरेंस मिलेगा इनकी डिजाइन को लेकर और क्वालिटी को लेकर। तो यहाँ बेस्ट निकल कर आ जाती है। तो सिंपली मैं बोलूँगा कि 1900 की टैंक मिलेगी तो टैंक लीजिएगा, और 3000 रुपये की कोबरा या 3500 रुपये की कोबरा मिलेगी तो कोबरा ले लीजिएगा। बस यही है और कुछ भी डिफरेंस नहीं है। I hope आपको वीडियो समझ में आएगी। अगर समझ में आई है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पहली बार विजिट कर रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसी अपडेट, कंपेरिजन और अनबॉक्सिंग की वीडियो लेके आते रहता हूँ। मिलेंगे नेक्स्ट टाइम किसी अनबॉक्सिंग टिकट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।